उत्तर प्रदेश सरकार के औद्योगिक विकास मंत्री नंद गोपाल गुप्ता नंदी और प्रयागराज की पूर्व महापौर अभिलाषा गुप्ता नंदी के साथ तीन दिवसीय दीपावली उत्सव के लिए उनसठ दलित बस्तियों और झुग्गी झोपड़ियों के बच्चों प्रयागराज से लखनऊ पहुंचे हैं। प्रदेश की राजधानी पहुंचकर प्रयागराज शहर दक्षिणी विधानसभा क्षेत्र के उनसठ दलित बस्तियों और झुग्गी झोपड़ियों से आए बच्चों ने शनिवार का यहां मस्ती के साथ जमकर धमाल मचाया। पहली बार वंदे भारत एक्सप्रेस द्वारा प्रयागराज से लखनऊ की बच्चाई ने यात्रा की। यात्रा के दौरान व्यंजन का आनंद, लग्जरी बस का सफर, फाइव स्टार रिजॉर्ट के लग्जरी रूम में रुकना और वहां डिनर, ब्रेकफास्ट और लंच के साथ डीजे नाइट का आनंद लिया। फिर अगले दिन आज कैबिनेट मंत्री के साथ वाटर पार्क में जमकर मस्ती और धमाल किया। दलित बस्तियों में रहने वाले बच्चों के लिए यह आनंद किसी सपने से कम नहीं है। लेकिन नंदी ने बच्चों के इस सपने जैसे आनंद को धरातल पर उतारा और खुशियां बांटने का प्रयास किया। उल्लेखनीय है कि वंदे भारत एक्सप्रेस और लग्जरी बसों से प्रयागराज शहर दक्षिणी विधानसभा क्षेत्र के उनसठ दलित बस्तियों और झुग्गी झोपड़ियों में रहने वाले करीब 800 बच्चे अपने अभिभावकों के साथ शुक्रवार की शाम लखनऊ पहुंचे थे। लखनऊ पहुंचने के साथ दीपावली उत्सव शुरू हो गया। चारबाग रेलवे स्टेशन पर ढोल ताशाए के साथ इलाहाबादी अंदाज में बच्चों का स्वागत हुआ। फिर लग्जरी बसों से करीब 30 किलोमीटर दूर कानपुर रोड स्थित आनंदी वाटर पार्क के लिए प्रस्थान हुआ। आनंदी वाटर पार्क पहुंचने पर नंदी और उनकी पत्नी अभिलाषा गुप्ता ने तिलक लगाकर बच्चों का स्वागत किया। आनंदी वाटर पार्क के रिजॉर्ट में बने सैकड़ों लग्जरी रूम बच्चों के लिए बुक कराए गए थे। रूम में थोड़ी देर रुकने के बाद शुक्रवार की रात बच्चों ने नंदी द्वारा बनवाए गए शुद्ध इलाहाबादी भोजन का आनंद लिया और भोजन के बाद डीजे नाइट में जमकर धमाल मचाया। नंदी, अभिलाषा गुप्ता और उनकी पुत्री जाह्नवी ने भी डीजे नाइट में बच्चों का पूरा साथ दिया। मंत्री नंदी ने बच्चों की इस मस्ती में उनका पूरा साथ दिया और उत्साहवर्धन किया। बच्चों की खुशी और आनंद को देखकर नंदी कई बार भावुक हो उठे। उन्हें अपना पुराना जीवन याद आ गया जब वे भी इन्हीं बच्चों की तरह दीपावली जैसे त्योहार पर छोटी-छोटी खुशियों के लिए तरसते थे। कहते हैं कि खुशियां बांटने से खुशियां बढ़ती हैं और खुशी देना ही खुशी पाने का आधार है। इस फलसफे को अपने जीवन में अपनाते हुए मंत्री नंदी पिछले कई वर्षों से अलग अंदाज में ही दीपावली पर गरीब और जरूरतमंद परिवारों के बीच खुशियां बांटते चले आ रहे हैं। अपने शहर दक्षिणी विधानसभा क्षेत्र के विभिन्न दलित बस्तियों एवं झुग्गी झोपड़ियों में रहने वाले बच्चों के साथ दीपावली का त्योहार मनाते चले आ रहे हैं। दीपावली पर मनपसंद खरीदारी करवाई, वो भी देश के सबसे बड़े लुलु मॉल में। नंदी ने बच्चों को लुलु मॉल में स्थित जूडियो के मेगा स्टोर में खरीदारी करवाई, जहां के कपड़े और अन्य सामान बच्चों को बहुत पसंद आए। अपने मनपसंद कपड़े और अन्य उपहार पाकर दलित बस्तियों के बच्चे चहक उठे। नंदी ने कहा कि खुशियां बांटने के पर्व दीपावली पर गरीब परिवार के बच्चों के चेहरे पर खुशी और मुस्कान देखकर खुशी मिलती है।
क्योंकि गरीब हो या अमीर, हर किसी को त्योहार मनाने का अधिकार है। हर किसी के जीवन में खुशियां छाएं, ऐसा हम सभी को प्रयास करना चाहिए। अगर ईश्वर ने हमें इस काबिल बनाया है कि हम किसी की मदद कर सकते हैं, उनके घरों में खुशियां ला सकते हैं, तो हमें ऐसा जरूर करना चाहिए। इसी कोशिश के तहत हर साल गरीब परिवार के बच्चों के साथ दीपोत्सव का पर्व मनाते हैं और उनके चेहरे पर भी खुशियां लाने की कोशिश करते हैं।